संजिप कुमार हिंदी सिनिमा के वो दिकज अबनेता थे जो परदे पर आते ही धमाल मचा देते थे अपने 25 साल के एक्टिंग केरियर में कई ऐसी फिल्मों में काम किया जिनोंने सिनिमा घरों में दर्सकों को सीट बांदे रखने का काम किया वो अपने हर अंदाज से फैंस का दिल जित लेते थे लेकिन इंडेश्टि का एक सूपर स्टार उन्हें सांदर एक्टर नहीं मानता था आएए आपको बताते हैं कौन था वो सूपर स्टार संजिप कुमार ने अपने केरियर में कई हिट फिल्मों में काम किया है खिलोना, सोले, सीता और गीता, आंदी जैसी कितनी ही ऐसी फिल्में हैं जिन में उनके काम को काफी सरहा गया था वो इंडेश्टि में पहचाने ही अपने संजीदा अबने के ले जाते थे अपने दोर में उनने हर एक्टरिस के साथ काम किया साल 1925 में आई रमेसिपी की फिल्म सोले में उनका ठाकूर का किरदार तो लोगों के जहन में आज भी जिन्दा है उनकी एक्टिंग के दिवाने फिल्में आज भी उनकी फिल्में देखना पसंद करते हैं लेकिन 60 और 70 के दस्दक का एक सूपरस्टार उन्हें सांदर एक्टर नहीं मानता था संजीद कुमार को अच्छा एक्टर नाम मानने वाले वो सूपरस्टार राजिस खन्ना थे इस बात का जिक्र किया है कि सलिम खान ने ये बात उन्हें बताई थी कि एक बार फिल्म मैगेजिन ने संजीद कुमार पर कवर स्टोरी की थी जिसमें सलिम खान ने संजीद कुमार को सांदर अवनेता बताया था और उनकी खूप तारिप की थी वो मैगेजिन जब राजिस राजिस खना बांदरा में महबब इस चुडियो में एक दिन सूट कर रहे थे वो ही उन्होंने सलिम खान को बुला कर पूछा कि ये आपने कहा है कि संजीब कुमार अच्छे एक्टर हैं उन्हें कहा कि मेरे बारे में आपका क्या खयाल है सलिम ने कहा कि अगर कोई मुझ से त में तब भी यही कहूँगा कि तुम बहुत अच्छे एक्टर हो इसके बाद राजिस खना ने उनकी तरफ देखा और मेगजिर बंद करके वहां से चले गए इसके बाद उन्हें छे महने तक सलिम खान से बात नहीं की थी बहुत कम लोग जानते हैं कि संजिब कुमार अजू महेंदर के रिष्टे में मामा लगते थे फिल्म फेर को दिये एक इंटर्वी में अंजुने बाताया था कि संजीब कुमार उनके मामा लगते हैं उनके साथ अफेर की खबरें सिर्फ अभवा हैं इतना ही नहीं मेरे एक्स वाफरन यानि कि राजिस खना को भी लगता है कि हामारा अफेर चल रहा है लेकिन कई सालों बात जब संजीब और राजिस खना ने एक फिल्म में एक साथ काम किया उन्हें एक सीन के दोरान संजीब को धपड मारना था लेकिन इस सीन में राजिस ने उन्हें पूरे गुस्से से संजीब कुमार को जन्नाटे दर धपड जोड दिया था